आज हम खाने से लेकर ग्रॉसरी भी ऑनलाइन मंगाते हैं। जिसमें लोगों को घर बैठे सुविधाय मिल रही होंगी। इसमें आपको करना यह है कि एक प्लैटफॉर्म क्रियेट करना है। फिर आप जहां इस आप को लॉंच कर रहे हैं। उस शेहर के हर एक मेडिकल स्टोर को एप में रिजिस्टर करना है। फिर ग्राहक जिससे चाहे अपनी मेरिसन ले और आप टाइम पर डिलिवरी कर रहे हैं। हमारे आसपात बहुत से ऐसे लोग हैं जो लगातार प्रतिदिन या सापताहिक यात्रा करते रहते हैं। एक शहर से दूसरी शहर, एक राज्य से दूसरे राज्य, जो लोग अधिकतर यात्रा करते हैं, उन्हें हमेश्वा एक समस्या से सामना करना पड़ता है, वो है घर का खाना। यूँ तो बहुत अच्छे अच्छे होटेल, रेस्टराओं आदी हैं, लेकिन आप खुद जानते होंगे कि अधिक बाहर का खाना खाने से हमारी सेहत भी खराब हो जाती है, यदि हम कहीं घूमने के इरादे से यात्रा करते हैं, तो एक दो दिन ठीक है, वहीं बाहर का खा पूरे समर्पन के साथ, पूरी प्लानिंग के साथ करते हैं, तो ये बिजनस आपको बहुत लाप पहुंचा सकता है, इस बिजनस को करने के लिए सबसे पहले आपको उन जगाओं का चायन करना है, जहां यातरी अधिकतर घूमने या रहने जाते हैं, उनके आसपास के लोक ट्रैवल करने से पहले आपके प्लाटफॉर्म में दिखेगा, तो उसे उन घरों की जानकारी मिलेगी, जो घर का खाना प्रोवाइड करते हैं, यानि कि एक व्यक्ति जो ट्रैवल कर रहा है, उसने अपने आप में जहां वो रुका हुआ है, उसे देखा, फिर जहां वो र क्यां कर सकते हैं, तो आप जैपान की कमपनी के शाइक के बारे में गुगल सब्साइब कर सकते हैं, यह कमपनी इसी तरह की सर्विस पूवाइड करती है, आप इस से प्रेय नाल ले सकते हैं. काउंसिलिंग का बिजनस यह एक ऐसा प्लाटफॉर्म होगा जहां आप कुछ एक्सपोर्ट लोगों को जिम्यदारी देंगे कि वो लोगों की बात सुरें उन्हें सही सला दें और उनको आगे का मार्ग दिखा सकें कोरोना ने डिजिटल की वैल्यू बढ़ा दी आज हम दूर होकर भी अपनों से जु अपनी है का जो इस तरह की सर्विस प्रोवाइट कर रही है आप उसके बारे में गूगल पर पढ़ सकते हैं उससे प्रेड़ना लेकर आप 2021 में अपना बिसनस शुरू कर सकते हैं सस्ते में खाना प्रोवाइट कराने का बिसनस हमारे देश में प्रतिदेन बहुत से लोग भूखे सो जाते हैं और वहीं प्रतिदेन क्विंटलों में खाना बरबाद होता है ऐसे में यदि आप 2021 में अपना बिसनस शुरू करने की सोच रहे हैं और आइडिया ढून रहे है तो आपको हम यहां एक ऐसा आइडिया देने जा रहे हैं जो आपको भविश्य में कामयावी दे सकता है हमारे आसपास बहुत से ऐसे लोग हैं जो हर दिन अधिक राशी लगा कर खाना नहीं खा सकते वह ऐसा विकल्प ढूंते हैं कि उनको अधिक मुल्य ना देना हो और भ देते होंगे तो आप उस खाने को फेंके नहीं बलकि मुझे बेहत कम दाम में दे दें जुससे खाना भी बरबाद ना हो और आपको कुछ दाम भी मिल जाए अब आपको एक प्लैट्फॉर्म बनाना है जहां लोग बेहत कम कीमत में यह खाना और कर सकें मान के चलिए कि एक आप इसी कमपनी है इस तरह की सर्विस पर वाइड कर रही है आज ही काफी पॉपुलर है आप इस कमपनी से भी प्रेड़ना ले सकते हैं रिसाइकलिंग का बिजनस प्लास्टिक वातावरं के लिए हानिकारक है यह हम सब चानते हैं सरकार भी धीरे-धीरे प्लास्टिक को ऐसे में यदि आप 2021 के लिए कोई बिजनस आइडिया ढूंड रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा बिजनस विकल्प है रिसाइकलिंग वाले प्रोडक्ट के डिमांड आहिस्ता आहिस्ता ही सही परबढ़ रही है हाला कि अभी भी मार्केटर्स में रिसाइकलिंग प्रोडक्ट में क्वालिटी नहीं है आप इस बिजनस को करके काफी अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं इसके लिए आपको करना ये है कि सरकारी नियमों का पालन कर पंजिकरन कराएं आप किस तरह रिसाइकलिंग करेंगे ये सुनिश्चित करें क्योंकि रिसाइकलिंग कई प्रकार की होती है लेकिन आपको ये बता दें कि आने वाले समय में इस बिजनस की डिमार्ट और बढ़ेगी तो ये बविश्चि के लिए भी एक अच्छा बिजनस विकल्प है जिसमें परियावरन सुरक्षित भी रहने वाला है और प्रॉफिट भी अधिक होगा